Hello friends, welcome to RD business idea channel. आज आपके लिए मैं बिजनेस आइडिया लाई हूँ कि नमक का होलसेल बिज़नेस कैसे शुरू कर सकते हैं। अगर आप ये बिज़नेस करना चाहते हैं तो आपको सस्ते से सस्ता नमक कहाँ से मिलेगा, इस बिज़नेस के लिए अगर आप कोई एजेंसी लेना चाहते हैं तो वो कैसे ले सकते हैं, साथ में इस बिज़नेस में आपको कितना प्रॉफिट मार्जिन रहता है, इन सब चीज़ों की जानकारी मेरे वीडियो में है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो शुरू करते हैं, नमक का होलसेल बिज़नेस कैसे शुरू करें, खुद की प्रोसेसिंग यूनिट लगाकर खुद का ब्रांड बनाकर। कहने का मतलब है आप न-, कच्चा नमक लाइए, उसके अंदर आयोडीन और ये सब चीज़ मिक्स करिए और उस नम-, नमक को छोटे-छोटे पैकेट्स में पैक करके उस अपना खुद का ब्रांड नेम लगा के इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हैं। अगर आप इस तरीके से खुद की प्रोसेसिंग यूनिट लगा के बिज़नेस करते हैं तो आपको अच्छा फ़ायदा रहता है। दूसरा तरीका है एजेंसी या delarship लेके। नमक की बहुत बड़ी-बड़ी जैसी कंपनियां हैं, tata namak हो गया, आशीर्वाद नमक हो गया, Surya नमक हो गया, nirma नमक हो गया, आई शक्ति नमक हो गया, पतंजलि के नमक हो गए। अगर आप इनमें से किसी एक की भी एजेंसी लेके ये बिज़नेस करते हैं तो भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट रहता है। लेकिन अगर अपन किसी भी प्रोडक्ट की एजेंसी या delarship लेते हैं, उसके अंदर अपना कमीशन आप फिक्स रहता है कि आपको इतना परसेंट ही कमीशन मिलेगा। अब बात तीसरा आता है इसमें होलसेलर और प्रोसेसिंग यूनिट से माल लेकर। आप होलसेलर या फिर जो मैन्युफैक्चरिंग वाले होते हैं उनसे माल लेकर भी ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं सस्ते से सस्ता कहाँ से खरीदे। भारत में नमक हिमाचल प्रदेश की मंडी जिले में से सस्ता मिलेगा या फिर राजस्थान के सांभर जिले में, गुजरात की कच्छ की खाड़ी में, यहाँ से आपको एकदम सस्ते दाम में नमक मिल जाएगा। अगर आप यहाँ से खरीदते हैं तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन रहता है। जिस दूस-, फिर अगला तरीका आता है, अगर आप एजेंसी और delarship लेना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं जिस प्रोडक्ट की ज़्यादा डिमांड, डिमांड हो वो उसी प्रोडक्ट की आपको एजेंसी लेनी चाहिए। या फिर आप अपने एरिया में सर्वे कर लीजिए कि कौन से प्रोडक्ट की ज़्यादा डिमांड है, है कौन सा नमक ज़्यादा चल रहा है, तो अगर आप उसी की एजेंसी लेते हैं तो आपके पास कस्टमर ज़्यादा आते हैं और प्रॉफिट अच्छा रहता है। एक बात और इसके अंदर बेनिफिट है फ्रेंड्स कि अगर आप कोई delarship को लेते हैं तो आपको अपने कस्टमर को अपने प्रोडक्ट को एक्सप्लेन नहीं करना पड़ता। क्यों? क्योंकि जो फेमस प्रोडक्ट होता है कस्टमर उसी नाम से वो लेता है और आपको पेमेंट कर देता है, उसको ज़्यादा आपको उस चीज़ का एक्सप्लेन करना नहीं पड़ता। अगर आप खुद का प्रोसेसिंग यूनिट लगाते हैं, खुद का ब्रांड नेम देते हैं, तो आपको कस्टमर को हो सकता है शुरू में ट्रायल के लिए भी देना पड़े, उसको अपने प्रोडक्ट को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़े, तब जाके कस्टमर वो आपके प्रोडक्ट खरीदता है। नमक के साथ साथ कम आप सरफ और साबुन की भी एजेंसी ले सकते हैं। कई बार होता है कि जो एजेंसी देने वाले होते हैं वो केवल नमक की नहीं देते हैं, साथ में सर्फ और साबुन की भी देते हैं। तो आपको इस तरीके से एजेंसी ले ले सकते हैं। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट कितना होता है। अगर आप एजेंसी लेके करते हैं तो कम से कम इसमें दो से तीन लाख का इस इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करवानी पड़ती है। प्रोसेसिंग यूनिट अगर आप लगा के करते हैं तो इसमें भी आपको एक से चार लाख तक का इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, क्योंकि आपको जगह और इन सब चीज़ों की आवश्यकता होती है, आपको एक स्टाफ की भी आवश्यकता होती है। प्रॉफिट की बात करें तो अगर आप एजेंसी ले रहे हैं, delarship ले रहे हैं, तो उसके अंदर आपको प्रॉफिट जो कंपनी आपको डिसाइड करती है कि आपको एक प्रोडक्ट के अंदर दो परसेंट या पाँच परसेंट या ज़्यादा से ज़्यादा दस परसेंट प्रॉफिट रहता है। अगर आप खुद का प्रोसेसिंग यूनिट लगा के करते हैं तो उसके अंदर आपको आठ से पचास परसेंट तक का प्रॉफिट रहता है। तो फ्रेंड्स धन्यवाद। अगर और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए और Rd Business चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको किसी प्रोडक्ट का प्रमोशन करवाना है यूट्यूब पे तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगी, आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स।